नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। तो दोस्तों, इस वक्त का सबसे बड़ा अपडेट है उन अभ्यर्थियों के लिए जो Rajasthan कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती 2022 जो बेसिक और वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक के पदों पर निकाली गई थी, दस हज़ार से ज़्यादा पद थे। लेकिन दोस्तों 40 प्रतिशत की जो बाध्यता थी उसके चलते इसमें तकरीबन 3000 सीटें खाली रह गई थी। हालाँकि जो अभ्यर्थी हैं उनका कहना है कि वो 3000 पदों पर सरकार शिथिलन दे के इन पदों को पूरा भरे, लेकिन जो इससे पहले सफल हो गए थे तकरीबन 7000 के आसपास जो अभ्यर्थी हैं उनका डॉक्यूमेंट जो वेरिफिकेशन है वो कार्यक्रम है वो जारी कर दिया गया है। आप लोगों के सामने कर्मचारी चयन बोर्ड की ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर basic and senior computer instructor 2022 online scrutiny from forum and DV schedule for selected candidates. ठीक है दोस्तों, तो ये जो डीवी का जो कार्यक्रम है वो जारी कर दिया गया है 17 अक्टूबर से। ये जो आप लोगों की स्क्रूटनी है, वेरिफिकेशन है, ये होने हैं आप लोगों के सामने। ये देखिए, कार्यालय आदेश 11/10/2022 माध्यमिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत जो 8,974 नॉन टीएसपी के, 888 थे टीएसपी के थे, ये बेसिक के थे। इसके अलावा हम बात करें वरिष्ठ की तो इसमें दो सौ बयासी और 13 इस तरीके से पद दिए गए थे। और अब इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो कार्यक्रम है वो जारी यहाँ पे कर दिया गया है। दस्तावेज सत्यापन हेतु जो आप लोग उपस्थित होंगे तो विस्तृत आवेदन पत्र दिनांक 13/10/2022 से ऑनलाइन ही भरना होगा। यानी कि वेरिफिकेशन कराने पहले आप लोग जाते थे तो आप लोग को अलग से भर भर करके ऑफलाइन लेके जाना होता था, लेकिन अब क्या करना होगा आप लोगों को 13 तारीख से, ठीक है, 13 तारीख से ऑनलाइन जो बोर्ड की वेबसाइट है उस पर एक प्रपत्र है वेरिफिकेशन का, उसको भरना होगा। उसके साथ ही जो सत्यापन की जो फीस है वो भी आप लोगों को ऑनलाइन ही ये सारा प्रोसेस करवाना होगा एस एस ओ I D पर रिक्रूटमेंट पोर्टल में जा कर के, और उस पर ये आप लोग सारी डिटेल्स भर सकते हैं। जो इस भर्ती में चयनित हुए हैं उनके लिए सूचना है, ऑनलाइन करना है आप लोगों को। अगर आप ये फॉर्म जो है ऑनलाइन नहीं करेंगे दस्तावेज सत्यापन वाला तो आप लोगों को दिक्कत होगी, ठीक है। तो ये ऑनलाइन आप लोगों को करना है और उसका प्रिंट आउट आप लोगों को लेकर के जाना होगा, ठीक है। यहाँ पर बताया गया है इसकी दो प्रति और फीस जमा की प्रति प्रिंट कर दस्तावेज सत्यापन के लिए आप लोगों को लेकर के जानी होगी, ठीक है। एक आप लोगों को सब सभी डॉक्यूमेंट ओरिजिनल लेके जाने हैं। एक पहचान पत्र आप लोगों का होना चाहिए, कोई भी एक आईडी जिससे आपकी पहचान निर्धारित होती हो वो लेकर के जाना है। 17/10 से 21/10 तक, ठीक है दोस्तों, कहाँ पे होने वाले हैं? वरिष्ठ और कम बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक के लिए सूचीबद्ध अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन 17/10 से 21/10 तक सेठ आनंदीलाल पोद्दार मूक बधिर उच्च माध्यमिक विद्यालय जवाहर लाल नेहरू मार्ग जयपुर में 10 दलों द्वारा दिनांक सत्ताईस दस से सात ग्यारह तक सेठ आनंदीलाल, ठीक है। तो ये इन्होंने क्या किया दोस्तों, दो टुकड़ों में किया है। पहला जो चरण है वो होगा सत्रह से इक्कीस तक होगा, दस दल होंगे, दस टीमें होंगी, और उसके बाद जो होगा सत्ताईस तारीख से और सात नवंबर तक, ठीक है, सत्ताईस अक्टूबर से सात नवंबर तक होगा, जिसमें भी दस दल होंगे। स्थान आप लोगों का वही रहेगा, सेठ आनंदीलाल पोद्दार मूक बधिर उच्च माध्यमिक विद्यालय, जवाहरलाल नेहरू मार्ग, जयपुर, और गुरु नानक भवन शिक्षण संस्थान आदर्श नगर जयपुर, ठीक है, ये यहाँ पे दिए गए हैं। अब यहाँ पर देखिए इस स्कूल का नाम दिया गया है, समय दिया गया है, सत्रह तारीख को जिनको जाना है उनके रोल नंबर्स दिए गए हैं। इसी तरीके से आप लोग आगे भी देख सकते हैं सत्रह तारीख का, ठीक है। तो तमाम जो शेड्यूल है, जो कार्यक्रम है दस्तावेज सत्यापन का, वो यहाँ पे दिए दिया गया है। लगभग सेठ आनंदी लाल पोद्दार मूक बधिर जो स्कूल है उसमें दिया गया है, तो आप लोग देख सकते हैं। दस दस दल ये मिलकर के वेरिफिकेशन करेंगे। आप लोगों को कितना करना है कि आप लोगों को एक फॉर्म है, स्क्रूटनी वो फॉर्म है, वो यहाँ पर भरना होगा, ठीक है। वो भर कर के आपको उसकी ऑनलाइन दो प्रति लेनी है, फीस जो जमा कराई आपकी उसकी एक प्रति लेनी है, सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर के जाने हैं, सारी चीज़ें हैं। गुरु नानक शिक्षण संस्थान जयपुर, ये भी आप लोग इसमें भी जिनका दिया गया है उसमें आप लोगों को जाना है, ठीक है दोस्तों। तो ये दो चरणों में सत्रह से इक्कीस और सत्ताईस से ग्यारह, ठीक है, ये यहाँ पर दिया गया है। शेष आरक्षित दिवस अन्य कार्य के लिए भी यहाँ पर इन्होंने बताया, टीएसपी का आप लोग देख सकते हो, टीएसपी का भी जो कार्यक्रम है वो, ठीक है। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सभी चयनितों को शुभकामनाएं, अपने डॉक्यूमेंट हैं वो पूरे करके ले जाएं। तेरह तारीख से ध्यान रखें, परसों से आप लोगों को ऑनलाइन स्क्रूटनी जो फॉर्म है ऑनलाइन कर करके उसका प्रिंट ले लेना है, फीस रसीद की प्रिंट ले लेनी है, वो सारी चीज़ें लेकर के वो जाना पड़ेगा आप लोगों को। स्क्रूटनी फॉर्म का ध्यान रखें। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।